जय हिंद। यूँ तो 26 जनवरी हम सारे भारतीयों के लिए एक बहुत ही शुभ दिन होता है, लेकिन इस बार के 26 जनवरी में कुछ अशुभ घटनाएँ हो गई। अब बहुत से लोगों का मतलब ऑफलाइन भी क्लास खुल गया तो बहुत से लड़कों ने कहा कि सर ये क्या हो रहा है, इसके बारे में समझा दीजिए। देखिए, इसको हम लोग थोड़ा समझते हैं। 26 जनवरी हम सब के लिए अच्छा होता है, ये देश का त्यौहार है, इसमें कोई भी धर्म बीच में नहीं आना चाहिए। अब इसमें कुछ पुराने चीज़ों पे देखते हैं। ये जो विधेयक है कृषि कानून, सबसे पहले तो ये विधेयक क्या है इसके बारे में हम बहुत पुराना वीडियो बना चुके हैं, उस पर नया बताने की जरूरत नहीं। जैसे ही विधेयक को लाया गया था 5 जून 2020 से ना, तभी से विरोध चालू हो रहा था और कांड हुआ आके 26 जनवरी 2021 को। अब इसमें क्या क्या था, ये तो शांतिपूर्ण चल रहा था, 26 जनवरी को अचानक हिंसा फैल गई इसमें। अब ये हिंसा क्या हुआ भाई, जो फार्मर्स थे उन्होंने ट्रक से, ट्रैक्टर से बैरिकेटिंग्स वगैरह को तोड़ दिया। हालाँकि पुलिस ने भी बहुत कोशिश किया उन लोग को रोकने के, कई जगह गोलियाँ भी चलाई गई, बैरिकेटिंग्स को जब तोड़ा गया। इस प्रोटेस्ट में बहुत सारे मतलब धन माल की भी हानि हुई, पुलिस की जो गाड़ियां थी उसे तोड़ी गई, जो बसेस थी उसको भी बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचाई गई, पब्लिक प्रॉपर्टी को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था। अब इसमें जो था सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या आया था, वो वो रूट भटक गए थे लोग। मतलब रास्ता जो बनाया गया था, जो पहले से प्री प्लान था ट्रैक्टर रैली का, उसका ट्रैक्टर मार्च का जो रास्ता था ना, वो ये था कि भाई दिल्ली के अंदर जाके फिर वापस आ जाना है, सेंट्रल दिल्ली में एंट्री नहीं मारना है। सेंट्रल दिल्ली के सेंस क्या है कि जहां पर राजपथ है, जहां पे परेड हो रहा है। अब आप समझ जाइए यहाँ पर मेन कहानी क्या है। ये पूरा मैप आपको दिल्ली दिल्ली का दिख रहा है, जो ये व्हाइट कलर का एरिया है, ये पूरा का एरिया ये दिल्ली का है। अब ये दिल्ली की भाई इतना बड़ा एरिया है यहाँ पे, इसमें जो परेड होता है, जितने भी गवर्नमेंट के चीजें हैं, Lal Qila, India Gate, Supreme Court, ये सब ये एकदम सेंट्रल दिल्ली में ये परेड का एरिया है। तो किसानों को रास्ता दिया गया था, भैया आप यूपी और हरियाणा से एंट्री मार सकते हैं और फिर वापस लौट आइएगा। अब दिल्ली जैसे मान के चलिए इधर हरियाणा है, इधर यूपी है। अब किसी को हरियाणा से यूपी जाना था तो पूरा दिल्ली पार करके जाता था, उसका एक दिन लॉस हो जाता है जाम में। इसलिए एक नई सड़क बनाई गई थी जिसका नाम था पेरिफेरल वे। एक पेरिफेरल मतलब दिल्ली के बाहर बाहर, तो एक ये था आपका ईस्टर्न पेरिफेरल और एक ये था वेस्टर्न पेरिफेरल, यानी दिल्ली के चारों ओर एक सड़क थी। मतलब अगर ये पार करना है दिल्ली को तो बाहर बाहर पार कर सकते हैं। वो टॉपिक आपका दूसरा है हाईवे वगैरह में, जब उद्घाटन था तो उसका करंट अफेयर का क्वेश्चन था। लेकिन गवर्नमेंट ने जो प्रदर्शनकारियों को अनुमति दिया था एंट्री करने के, वो वह तीन जगहों से दिए गए थे। हरियाणा से सिंधु बॉर्डर से, ये सिंधु बॉर्डर से इनको इधर एंट्री करना था और यहां से फिर इन्हें इस रास्ते लौट जाना था। एक दूसरा हरियाणा से था टिकरी बॉर्डर, या बड़ा सुने होंगे, इधर से लौट जाना था, ठीक है। लेकिन यूपी से जो रास्ता दिया गया था वो गाजीपुर बॉर्डर से, यहां से इन्हें आना था और ये रास्ते से इन्हें वापस गाजीपुर बॉर्डर यूपी में लौट जाना था। समझ में आ गया? तो जो पहली बात की जो किसान ये कह रहे हैं कि भैया ये आंदोलन केवल पंजाब में क्यों है या फिर हरियाणा में क्यों है, भाई यूपी में भी है ये, इवन की महाराष्ट्र में भी बहुत हद तक इस चीज को देखा गया।
अब देखिए दिक्कत क्या है। आप देखिए इसमें जो सेंट्रल दिल्ली का एरिया है, जो रिपब्लिक डे जहाँ परेड हो रहा है, ये वाला एरिया, ये गाजीपुर बॉर्डर से काफी ज्यादा करीब है। तो गाजीपुर बॉर्डर से क्या हुआ, यहाँ से लोग भीड़ जो थी वो रास्ता भटक के यहाँ से ये सीधे आने लगे और ये यमुना नदी को पार करते हुए यहाँ पर और अक्षरधाम के एरिया से ये परेड वाले एरिया में ये लोग घुस गए। हालाँकि इस एरिया से भी, सिंधु बॉर्डर से भी एंट्री की गई थी, यहाँ से भी रास्ते, हालाँकि ये परमिशन नहीं था, जो उन्होंने परमिशन मांगा था वो केवल ट्रैक्टर रैली थी, हम बता दिए इन्हें लौटना था, दिल्ली में एंट्री नहीं करनी थी। बट इनमें कुछ उपद्रवी थे जो एंट्री मार दिए दिल्ली में, और लाल किला में क्या कर दिए लोगों तो पता ही है। अब यहाँ पे देखिए क्या होता है, मीडिया में ये इमेज दिखाया जा रहा है, मतलब भारतीय तिरंगे को इन लोगों ने हटा के ये वाला तिरंगा लगा दिया। पहली बात देखिए, ये गलत एंगल से शूट किया गया कैमरा, यहाँ आपको एक वायर दिख रहे होंगे, अब देखिए ये वायर दिख रहा है कुछ इधर, हमारा ओरिजिनल तिरंगा जो है वो इसके पीछे है। जो वायर आप देख रहे थे वो देखिए हमारे ओरिजिनल तिरंगे का ये वायर है यहाँ पे, इसमें हमारा अपना तिरंगा है यहाँ पर, और ये जो किसानों ने तिरंगा अपना झंडा लगा दिया वो यहाँ पर है। अभी आपको लग रहा होगा दोनों करीब है, बट आप लाल किला अगर गए होंगे तो देखे होंगे दोनों में काफी का डिफरेंस है, बहुत दूरी है। आप यहाँ पे देखिए आपको दूरी समझ में आ जाएगी। ये किसान यहाँ पर है, ये जो झंडा लिए हुए हैं इसी में से किसान इस पाइप पर चढ़ गए यहाँ पर और इस पे जाके उन्होंने अपना झंडा लगा दिया, जबकि हमारा जो तिरंगा है वो ये है, इसमें वायर से बांधा गया है इस पाइप को। जो फोटो दिखा रही है मीडिया वो आपको इतने दूर का फोटो दिखा रही है जिसमें आपको ये वायर दिख रहे हैं हल्का, और आपको लग रहा है कि ये हमारा तिरंगा को उतार दिया गया है। तो पहली बात भैया कि हमारे तिरंगे को उतारा नहीं गया, जो वहां था वो वहीं है, जो रियलिटी है वो बताना जरूरी है। मान के चलिए हमारे घर में अगर कोई सांड घुस गया तो हम पड़ोसी से यही बोलेंगे यार सांड घुस गया हमारे घर में, थोड़ा तोड़ फोड़ मचा दिया, ये नहीं बोल देंगे कि डायनासोर घुस गया। जो रियलिटी है उस रियलिटी को बोलना चाहिए। हाँ, गलत है तो वो गलत है, लेकिन रियलिटी भी एक मायने रखती है। अब यहां समझिए, झंडे पे विवाद हो रहा है कि वो खालिस्तान का झंडा है। देखिए वो झंडा खालिस्तान का नहीं है, ये एकदम गलत तरीका है। ये पाकिस्तान की ओर से चलाया गया एक कैंपेन है जिसमें भारत के लोग भी कुछ कुछ जिन्हें समझ में नहीं आ रहा है वो सीधे कर दे रहे हैं। देखिए होता क्या है, अमूमन जो झंडे होते हैं, जैसे हिंदू धर्म का झंडा देखेंगे तो उसमें मसाल होते हैं या फिर वो भगवा कलर के होते हैं। अब मुस्लिम धर्म का झंडा देखेंगे उसमें चांद बना रहता है। अब पाकिस्तान का भी देखेंगे उसमें भी चांद दिखेगा, तुर्की का भी देखेंगे तो उसमें भी चांद दिखने लगता है। सिख धर्म के किसी भी झंडे पे ये वाला चिन्ह आपको निशान साहिब का जरूर मिलेगा, ये हर गुरुद्वारा पे भी मिलेगा। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कहीं ये मिलेगा। तो बेसिकली जो वहां झंडे लहराए गए थे ये ही दो चलाए गए थे। देखिए 26 जनवरी एक राष्ट्रीय त्योहार है, इसमें धार्मिक चिन्ह का प्रयोग करना एकदम ही गलत है, ये चीज एकदम गलत है। लेकिन अगर उसको खालिस्तान कहा जा रहा है तो ये वहां से चलाया जा रहा है पाकिस्तान से, उसको भी हम आगे समझाएंगे कि वो इससे उसको क्या फायदा होने वाला है। तो देखिए अगर आप खालिस्तान का देखेंगे ना तो उसमें ये निशान साहिब ये भी वहां पे मिलेगा मिलेगा। और यही दोनों झंडे बेसिकली यहाँ पर लहराए गए थे। देखिए, एक ये निशान साहिब वहाँ पे और हमारा वो तिरंगा वहाँ पर अपना लहरा रहा था। तो ये जो घटना थी, ये झंडों को लहरा देना, ये एकदम गलत है, इसकी पूरी भारत निंदा करता है। और इवन की किसानों से भी ये उम्मीद नहीं किया गया था, लेकिन वो इसे शक्ति प्रदर्शन के रूप में देखने लगे, क्योंकि दिल्ली को लाल किला को एक तरह से शक्ति प्रदर्शन के रूप में देखा जाता है। अठारह की क्रांति में भी देखे थे कि लाल किला पर जब कब्जा हो गया, बहादुर शाह ज़फ़र को वहाँ से हटा दिया गया, तो ये शक्ति प्रदर्शन को दिखाने लगे थे। ये एकदम गलत है, इस दिन धार्मिक चीजों को यहाँ नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, हमारे तिरंगों को कोई नुकसान नहीं हुआ है और हमारा तिरंगा को नुकसान हो भी नहीं सकता है, क्योंकि हमारा जो भारत माँ का तिरंगा है, ये तिरंगा किसी हवाओं का मोहताज नहीं है कि हवाएँ चलेंगी तो ही इस तिरंगा को लहराया जाएगा। जब तक हम एक भी हिंदुस्तानी की साँसें चलेगी, हमारी अंतिम सांसों से भी ये तिरंगा लहराते रहेगा, इसके साथ कोई खिलवाड़ नहीं कर सकता है। जब तक हिंदुस्तानी है, इनकी आखिरी साँसें भी हमारी तिरंगे के लिए रहेंगी। लेकिन ये जो घटना हुआ है ये गलत है। जो वीडियो सबसे खराब लगा, आप जरा देखिए, ये भाई इसको चढ़ा हुआ है यहाँ पर। सबसे खराब इसमें जो दृश्य लगा वो ये लगा कि देखिए तिरंगा फेंक कर और ये अपना झंडा लगा दिए, तिरंगा फेंकने के बाद ये अपना झंडा लगा दिए, ये सबसे खराब लगा। देखिए ये शक्ति प्रदर्शन नहीं, ये तो भैया बेइज्जती होगी। शक्ति प्रदर्शन हम तब मानते जब इस पे आप तिरंगा लगा देते तो एक अलग बात था, देश भी आपका साथ दे देता कि नहीं आपने तिरंगा झंडा लगाया। आपको ये अधिकार किसने दे दिया कि आप हमारे तिरंगा झंडा को फेंक दीजिएगा और आप अपना झंडा लगाइएगा, देश आपके साथ होगा। यही करतूत है कि आज सब लोग आपका साथ छोड़ते रह रहे हैं, ये एकदम गलत है। अरे भाई, अगर यही अगर शक्ति प्रदर्शन करना था तो तिरंगे को लेके करते कि किसका तिरंगा कितना ऊँचा होगा। दिल्ली पुलिस ने जो तिरंगा लहराया है हम उससे ऊँचा अपना तिरंगा लगाएँगे, तब हम समझते या पूरा देश आपके साथ खड़ा होता है। ये इतना नीच हरकत कर दिए आप, ये पूरा देश इसकी निंदा करता है, ये एकदम गलत है। ये एक बात और, अगर मान के चलिए आप लाल किला में आ ही गए तो लाल किला का प्रांगण उतना बड़ा है, यहाँ एकदम आके पूरी दुनिया में हम लोग की ये मीडिया में बेइज्जती हो गई कि भैया ये हो गया, आप कहीं और भी तिरंगा लहरा देते और तिरंगा लहराते तो वो एक अलग बात था कि चलिए भैया आपने तिरंगा लहराया, आपने अपनी शक्ति प्रदर्शन दिखाया। धार्मिक झंडा लगाना एकदम गलत है, ये सरासर उन लोगों ने गलत किया। लेकिन यही देखिए ये भाई साहब को ये पुलिस वाले, दिल्ली पुलिस, यहाँ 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 नीचे में पूरा दिल्ली पुलिस, ये सारा तमाशा दिल्ली पुलिस के साथ हुआ। और इन दिल्ली पुलिस के जवान को देखिए, बुलेट प्रूफ जैकेट है, हेलमेट है, आगे जाली है कि चोट नहीं लग सकता है, हथियार है। कमी है तो बस एक चीज की, इनके हाथों में चूड़ियाँ नहीं है, क्योंकि भाई साहब इनके सामने भारत माँ की इज्जत पर उंगलियाँ उठा दी गई। हम आपसे पूछते हैं, दिल पे हाथ रख के पूछिए कि आप खड़े होते तो आप क्या तिरंगे की बेइज्जती देख सकते थे? नहीं देख सकते थे। हम कहते हैं कि इतने पुलिस वाले थे, इनके बावजूद तिरंगा फेंक कर लहरा दिया गया अपना धार्मिक झंडा। तो आप बताइए कि अगर यहाँ एक भी फौजी रहता तो मजाल किसी के कि तिरंगा फेंक कर आप लहरा दिए रहते। इसीलिए आज भी दिल से सम्मान किया जाता है अपने फौजियों के लिए। और एक बार सोचिएगा दिल्ली पुलिस, किसानों की अगर यहाँ बेइज्जती हुई है, उन लोग ने तो जो किया अलग बात है, लेकिन ये कोई तुम्हें सम्मान से नहीं देखेगा। इतनी बड़ी पुलिस होने के बावजूद तुम्हारे सामने झंडा फेंक दिया गया, हमारी भारत माँ का झंडा कैसे फेंक दिया गया, और तू खड़ा कैसे, अभी तक तो सस्पेंड कैसे नहीं हुआ, टर्मिनेट क्यों नहीं हुआ यहाँ पे? आप सवाल पूछिए इन लोग से कि तुम कर क्या रहे थे, सैलरी किस बात की मिलती है ऐसे तुम तमाशबीन बन के देखने के लिए? अभी तो बुलेट प्रूफ है तुम्हारे पास, गोली लगेगी तो कुछ नहीं होगा, हेलमेट अब कौन चीज खोज रहा है, चूड़ी की कमी है इन लोग को। इन पुलिस वालों को कहते हैं ना, देखिए यहाँ जितने पुलिस वाले हैं, यहाँ पर ये देखिए ये भाई साहब पुलिस वाले, ये ये भाई साहब, इन लोग को हम कहते हैं, ये नीचे इतने पुलिस वाले को, इन लोग को कहते हैं आपके सामने तिरंगा को फेंक दिया गया, आप कुछ नहीं किए। हम आपको कहते हैं देखो भैया हमारा ये पोडियम है, हमारे पोडियम पे तिरंगा झंडा है, पूरे क्लासरूम में हर जगह खंभे पे तिरंगा है, चार तल्ला पे मेरा क्लास चलता है। हम कहते हैं कि थोड़ा हमारे सामने आके कोई हमारे तिरंगा को फेंक के दिखाए, ना फेंक दिए चार तल्ला पे से नीचे तो कहेगा हमारा आधा मोच काट के घूमेंगे। अरे तू के बाद 307 लगाइयो चाहे 302 लगाइयो, लेकिन हमारे सामने नहीं फेंक सकता है कोई यहाँ पे। लेकिन यार तुम लोग के सामने फेंक दिया गया और अब तक तुम लोग के ऊपर कोई एफआईआर नहीं हुआ। ये झंडा का विरोध नहीं है यहाँ पे, सबसे बड़ा गलत है तुम्हारे होते हुए कोई कैसे फेंक के चला जाएगा वहां पर। हमारा फेंक के दिखाए यहाँ पर। किसान लोगों का कहना है कि हम लोग रूट भटक गए थे और कह रहे हैं कि दिल्ली पुलिस ने मतलब रूट भटकाने में भी एक तरह का काम किया, ये किसान संगठनों का दावा है। अब भाई साहब आप रूट भटक गए थे तभी आप एंट्री भी किए, लेकिन आपको नहीं पता कि आप जब हजारों की संख्या में हैं तो आपके ट्रैक्टर मार्च के आगे आप चार पांच सौ आदमी को रखते कि भैया ये रूट है, इस रूट से नहीं जाना है, आपको नहीं समझ में आता है। इतिहास गवाह है, जब भी कोई ऐसा मतलब कोई फालतू घटना हुई है इस तरह का तो तब तभी हुआ है जब कोई मार्च निकला था। चाहे आप देखिए चौरी चौरा हत्याकांड देखिए, जो उस समय असहयोग आंदोलन को पूरी तरह से बंद कर दिया चौरी चौरा हत्याकांड। आप पेरिस में चले जाइए, जब वहां पे बास्तिल दुर्ग का जब पतन हुआ था तब, चाहे वो खूनी रविवार रूस की क्रांति देख लीजिए, कहीं पे भी देखिए जब भीड़ मार्च करती है तभी कुछ अनहोनी होती है। दिल्ली पुलिस को भी सोचना चाहिए भैया आपको भी इतिहास समझ में नहीं आ रहा है कि इतिहास में ऐसी घटना हुई है, और किसान आंदोलन को भी नहीं समझ में आ रहा है। नौ बजे हिस्ट्री का बैच चलता है, तू लोग बोल दियो हम तोरा एप्लीकेशन पे कर देंगे, लेकिन ये सब ऊपर ये सब फालतू घटना मत होने दो लोग। एक दिन पहले किसान आंदोलन के ट्रैक्टर लेके लोग पहुंचते हैं कि अगले दिन इनको दिल्ली में मार्च करना है। भाई जब दिल्ली में इतनी सड़कें हैं, वहां पर सेना को परेड करना होता है ना राजपथ पे, तो पिछले 20 दिन से वो लोग रिहर्सल कर रहे होते हैं सब कि आरडीसी परेड करना है, रिपब्लिक डे। इन लोग को भैया ट्रैक्टर परेड करना था तो कोई रिहर्सल नहीं, पहले से किसी को रूट नहीं पता था, आगे की ट्रैक्टर अगर गलत रास्ते में गई तो पूरा उधर ही निकल गया। फिर भी भाई साहब लाल किले में घुस भी गए थे तो कहीं और झंडा लगा लेते, तिरंगा लहरा देते, देश आपके साथ खड़ा हो जाता। लेकिन ये जो गलत काम कर दिया, दे आप खुद सोचो, आपका 50 परसेंट तो आंदोलन खुद ही कमजोर कर लिया आप लोगों ने। कई जगह तो ट्रैक्टर को इतनी तेज गति से ले गया कि पुलिस वाले अपनी अपनी जान बचा के भी भागेंगे, और बहुत जगह पे पुलिस वालों को भी देखा गया कि भाई वो निठल्लों की तरह खड़े भी थे। तो दोनों चीज देखा गया कि भाई इस तरह से असंयमी व्यवहार आप लोग को भी नहीं करना चाहिए। एक तो ट्रैक्टर स्टंट करने के चक्कर में पलट गए, सर पे चोट लगी, मर भी गए वहां पर। अब ये सब घटना, अब ट्रैक्टर आप शांति से रैली निकालते, इतने दिन से आपको कोई नहीं बोला था, लेकिन अब देखिएगा अब गवर्नमेंट को बहुत बेहतरीन आप लोगों ने खुद ही मौका दे दिया है कि अब आंदोलन को दबाने के लिए।
अब इसमें आगे क्या क्या मीडिया का क्या रोल रहा वो आपको समझाते हैं। ये खालिस्तान वाला मामला नहीं था, इसमें मीडिया का क्या रोल रहा भाई साहब। देखिए मीडिया जो थी वो सबसे ज्यादा इसी चीज को दिखाई थी, केवल इस इमेज को दिखाई कि शुरुआत में जब हम लोग भी देखे तो भैया बहुत खराब लगा कि भाई हमारा तिरंगा कैसे उतर गया यहाँ पर। तो मीडिया ने इसको दिखाया जो आधा सच था, आधा सच था, हम ये नहीं करेंगे ये गलत था। अब किसानों को मीडिया का एक ही मीडिया चैनल को आप देखेंगे ना, तो सीधा मीडिया क्या कहती है, फर्जी किसान, फर्जी किसान, फर्जी किसान। तो भाई आप अपने से डिसाइड कर लियो, ये वही मीडिया वाले हैं जो किसानों को फर्जी किसान कहते हैं, जिनका खुद की रैंकिंग एक सौ बयालीसवें नंबर पर है, मतलब दुनिया में ये एक सौ बयालीसवें नंबर पर आते हैं। सोचिए इन पे क्या भरोसा करेंगे। 2000 के नोट में इन्हीं मीडिया वालों ने कहा था कि इसमें तो क्या है, नैनो जीपीएस चिप लगा हुआ है, और आज ये मीडिया वाले तो सबसे खराब लगता है ना। आज बताइए, आज आप ही है कोई चीज कर, जैसे हम एक टीचर है, अगर कोई कहने लगे फर्जी टीचर, फर्जी टीचर, भाई किसी को खराब लगेगा। अब हमारे प्रधानमंत्री जी एकदम संयमित हैं, उनको कोई आप गुस्सा में नहीं देखे होंगे, या किसी राज्य के मुख्यमंत्री को भी आप गुस्सा में नहीं देखे होंगे। अब आप किसी राज्य के मुख्यमंत्री को कहेंगे कि फर्जी मुख्यमंत्री, फर्जी मुख्यमंत्री, किसी देश के प्रधानमंत्री को कहेंगे फर्जी प्रधानमंत्री, तो पहले आपको वो सामने वाला आपका नैरेटिव तो समझ गया कि आप किस, आप क्या कहना चाह रहे हैं। यहाँ पर मीडिया का काम शुरू भी हो गया। आप वेट कीजिए 2025 तक, आप मेरी बात को याद रखें, 2025 से 26 तक एक ऐसा वक्त आएगा जब मीडिया वाले देखेंगे ना अपने यहाँ पर चैनल का नाम लिख के घूमते हैं सब, एनडीटीवी तो आज तक, ये ये सारे मीडिया वालों के चैनल के नाम लिखे रहते हैं। 2025 से 26 तक ये मीडिया वाले इतने अजीब हो जाएँगे कि ये यहाँ नाम नहीं लिखेंगे कि किस चैनल से है, वरना अगर ये नाम लिख देंगे ना तो फिर इन लोग की थुराई चालू हो जाती है, क्योंकि बहुत सारे मीडिया वालों के ऊपर लोगों ने हाथ भी उठा दिया। हालाँकि ऐसा नहीं करना चाहिए, हिंसा कहीं पे भी बढ़ावा नहीं देना चाहिए। लेकिन अभी क्या है, आपको भी पता है कि आप कौन सा न्यूज चैनल खोलेंगे तो किसके बारे में बोलेगा। जैसे एनडीटीवी खोलेंगे तो आपको पता है कि यहाँ पे क्या दिखने वाला है, और जी न्यूज खोलेंगे तो आपको ही पता है कि यहाँ क्या दिखने वाला है। आज तक, एबीपी, सबका यही हाल है यहाँ पर सब में। तो एक तो, तो ये लोग उनको कहने लगे कि फर्जी किसान, फर्जी किसान। भाई साहब फर्जी लोग रहते तो 5 जून से लेकर और अभी तक नहीं रहे रहते वहां पर। सबसे बड़ा खराबी क्या है, हम लोग में सवाल पूछना किससे है, पूछते किससे है ये नहीं पता। सबको पता है कि भारत में सबसे ज्यादा अगर सिक्योरिटी कहीं होती है तो वो दिल्ली में होनी चाहिए, और होती भी है। और दिल्ली में भी 15 अगस्त और 26 जनवरी को, तो 26 जनवरी जैसे टॉप सिक्योरिटी के दिन, और वो भी पता है कि जब पिछले 5-6 महीने से आंदोलन चल रहा है और ऑलरेडी कहा गया है ट्रैक्टर परेड निकाला जाएगा, तो इतना होने के बावजूद लाल किला हमारा दिल्ली पुलिस सुरक्षित नहीं रख पाई। तो सवाल सबसे पहला किससे बनता है, दिल्ली पुलिस से, कि आप लाल किला को सुरक्षित नहीं कर सकते तो फिर किसको सुरक्षित कीजिएगा वहां पर लाल किला में। अब देखिए इससे क्या फायदा हुआ है यहाँ पर कि ये लोग जो दिल्ली पुलिस वाले लोग हैं, ये लोग तो मतलब इनको ये दिल्ली लाल किला को सुरक्षित नहीं कर पाए। क्या सवाल आपने सुना है कि किसी ने दिल्ली पुलिस से सवाल किया कि भाई आप लाल किला तक रोके क्यों नहीं यहाँ पर? कोई सवाल नहीं किया, क्योंकि हम लोग को अजीब डिजाइन की सोचे है भैया, हम क्या, हमको क्या जरूरत है पूछने की। अब हम आपको बताते हैं, देखिए जब कश्मीर से 370 हटा था आपको भी लगता है कि भारत में सबसे ज़्यादा अशांत अगर कोई राज्य रहा है तो जम्मू कश्मीर रहा है। और 370 हटाना तो भाई साहब कभी एक वक्त था जब लगता था कि ये नामुमकिन है, लेकिन जब 370 हटाना था ना तो उससे पहले ही वहाँ सीआरपीएफ के पुलिस, सीआरपीएफ के जवानों को भेज दिया गया था और हर एक प्रॉपर व्यवस्था की गई थी। लेकिन क्या ऐसी व्यवस्था दिल्ली में देखी गई थी? नहीं देखे कोई कि गवर्नमेंट को, भाई गवर्नमेंट के पास भी तो दिमाग की कमी नहीं है, उसके पास एक से एक आईएएस आईपीएस बैठे हुए हैं दिमाग देने के लिए। उन्होंने बता दिया है गवर्नमेंट को कि देखिए देश की जनता जो है इनका एक सिंपैथी, एक सहानुभूति जुड़ी है किसानों से। जब तक जनता का ये सहानुभूति नहीं टूटेगा आप इस आंदोलन को नहीं दबा पाएँगे। गवर्नमेंट भी इंतजार में थी, किसानों ने वही गलती किया जो उन्हें नहीं करना चाहिए था, यहाँ पर कर दिया। अब देखिएगा, अब दिल्ली पुलिस वहाँ सीआरपीएफ उतारा जाएगा, अब सारा टॉप सीक्रेट होगा। रीजन क्या है कि एक जनता का जो मोह था, एक मतलब अटैचमेंट था, वो इस झंडे वाले को लेकर थोड़ा सा गलत डायरेक्शन में चला गया। ये किसान वालों को भी सोचना चाहिए कि जिस दिन आप हिंसा कीजिएगा ना, उस दिन चौपट हो जाइएगा। अभी भी वक्त है, सुधर जाइए। दिल्ली पुलिस को भी सवाल होना चाहिए कि भाई आप लोग क्या कर रहे थे, दिल्ली आप लोग से सुरक्षित नहीं है। और जब ये लोग गाजीपुर बॉर्डर से एंट्री किए थे, यमुना विहार होते हुए अक्षरधाम होते हुए, वहीं से थोड़ी दूर पे है वसंत, ये आपका शंकर विहार करके एक एरिया है, वहाँ आर्मी की बहुत बड़ी छावनी है। आप वहाँ से भी अगर बुला लेते तो आर्मी अगर खड़ी भी हो जाती तो कोई नहीं जा पाता। भाई दिल्ली पुलिस वालों लोग से आपसे सवाल कौन पूछेगा, मीडिया तो पूछेगी नहीं आपसे। देखिए इसमें अब किसानों के आंदोलन में भी फूट पड़ने लगी है। किसान का एक धड़ा जो शुरू से आंदोलन के पक्ष में था, उन्होंने घोषणा कर दिया कि हम इस आंदोलन से हट रहे हैं। अब ये किसानों में भी फूट देखने को मिली है, लेकिन कुछ किसानों का कहना है कि हम अब पीछे नहीं हटने वाले हैं यहाँ पर, और जो बजट सत्र आने वाला है एक फरवरी को, अब उसमें भी ये लोग अब संसद का घेराव करना चालू करेंगे लोग। अब सरकार को भी, अब दिल्ली पुलिस को सही है, दिल्ली पुलिस वाले एक्स्ट्रा सोचिए। हालाँकि दिल्ली पुलिस ने तो भैया सरकार का आधा काम आसान कर दिया, जो उन्हें दिल्ली लाल किला तक पहुँचने की अनुमति, मतलब एक तरह से देखिए सीधी आप अगर खुद से सोच के देखिए ना कि अगर गवर्नमेंट चाह ले, वो भी राजधानी में, कि आप लाल किला पे नहीं पहुँच सकते तो नहीं पहुँच सकते, गारंटी हम बताते हैं। आप तो नहीं श्रीनगर पहुँच जाइए तो देखते थे नहीं पहुँच पाएँगे क्योंकि सीआरपीएफ रेडी है। तो भैया ये हिंसा से किसको फायदा हुआ? किसान जरा सोचिए, आप शक्ति प्रदर्शन के लिए वहाँ झंडा लगा दिए, देश के बहुत से लोगों की आपने सहानुभूति खो दिया, इससे आपको ही लॉस हुआ। अब छब, आप, आप संसद को घेरने जा रहे हैं, इस पे कोशिश मत कीजिएगा कि ऐसा कोई झंडा वंडा लहरा दे, वरना जिस दिन हिंसा होगा आपका साथ लोग छोड़ देंगे और गवर्नमेंट को भी कहने में आसानी हो जाएगा। हालाँकि कुछ संगठनों ने संसद के घेराव के प्रस्ताव को रोक भी दिया है, और भैया ये सब घेराव तेराव मत करो, बहुत बड़े पैमाने पे होगा तो कुछ ना कुछ अप्रिय घटना हो ही जाएगी, फिर दिक्कत हो जाएगा। भाई पूरे भारत भी चाहते हैं कि किसानों को उनका उचित मूल्य मिले, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारे राष्ट्रीय स्मारकों को कोई क्षति पहुंचाए। हमें सबको देख के चलना है, ऐसा नहीं कि पुलिस वाले हमारे अपने नहीं है। रही बात अलग है कि आप खुद से सोचिए, दुनिया में हर चीज का एक रेट फिक्स है। अगर कोई पेन है तीन रुपए का तो उसे कोई दो रुपये में नहीं खरीद सकता है, सिवाय किसान के अनाज की, कि गेहूँ कितने रुपए में बिकेगा ये उसको भी नहीं पता है। ये इसी दिसंबर की बात है कि बिहार में गोभी एक रुपए किलो था, तो बिहार के उस किसान ने, समस्तीपुर के किसान ने ट्रैक्टर से उस गोभी को जोत दिया, तो बिहार तक न्यूज चैनल है जिसने दिखाया था तो उसे दस गुना मुआवजा मिला। दिसंबर की बात है कि तेलंगाना में चालीस पैसा प्रति किलो टमाटर बिका था, चालीस पैसा प्रति किलो टमाटर। और यही टमाटर है, एक वक्त था जब डेढ़ सौ, दो सौ रुपये किलो था, गिन के टमाटर मिल रहे थे। मतलब कोई ठीक नहीं है यहाँ पर। तो गवर्नमेंट को कहना चाहिए कि भैया एक मिनिमम फिक्स कर दो, बस काम खत्म। अब ये कह रहे हैं कि भैया मंडी में बेचो चाहे मंडी के बाहर बेचो, मतलब क्या मतलब बनता है? आप मंडी में बेचना है कि मंडी के बाहर बेचना है, इस पे काहे बहस करते हैं? ये बोलिए ना कि बेचना कितने में है, काम खत्म, बेचना कितने में। और रही बात मंडी में बेचना ना, तो 2006 से ही बिहार में मंडी खत्म है। यहाँ पर मंडी में बेचिए चाहे मंडी के बाहर बेचिए, मन करता है कुछ कीजिए। तो उस हिसाब से तो ये जो नियम अभी पूरे देश के लिए बन रहा है वो तो बिहार में 2006 से लागू है। और किसी को अगर देखना है किसानों का विकास तो आके देख लो बिहार में क्या किसानों का विकास है, खुद ही समझ में आ जाएगा। और बिहार के लोग देखते होंगे तो उनको पता ही है कि बिहार में क्या हाल है। यहाँ पे भी बाजार समिति कोई बहुत बड़ा नहीं है, यहाँ पे आपका मन है बेचिए, नहीं मन है तो मत बेचिए वहां पर। इस दुर्घटना में कुछ पुलिस किसानों के भी जान गई। एक तो ट्रैक्टर को, मतलब ट्रैक्टर से कई जगह किस, पुलिस वालों को मारने की भी कोशिश की गई, मतलब ढकेलने की। एक जगह ट्रैक्टर ओवर स्पीड होने की वजह से गिर गया, पलट गया, जिसमें किसान की भी मौत हुई। बहुत सारे पुलिस वाले भी घायल हो गए। अरे भाई किसान आप लोग क्या कर रहे हैं, जरा सोचिए। ये तस्वीर पूरी इंडिया देखेगी, आपके साथ खड़ी होगी कि आपका साथ छोड़ देगी। 300 से ज्यादा पुलिस वाले घायल है। पुलिस अगर चाह देगी ना तो नहीं चढ़ पाएंगे वहां, इतना पावर होता है। लेकिन आप लोगों ने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहा है। कम से कम भैया ये काम आप जो करने जा रहे हैं संसद का घेराव, उसमें मत कीजिएगा। इसके सबसे बड़ा फायदा अगर किसी को हो जाएगा तो पाकिस्तान को होगा। देखिए ये भाई साहब बवाली इसीलिए विभाजने किए थे पाकिस्तान का, इनको लगता था कि जन्नत बनाएंगे। ये भाई साहब को कोई मुद्दा ही नहीं है। भारत के पास एक बहुत बेहतरीन मुद्दा था इसका, बलूचिस्तान का। तो बलूचिस्तान का मुद्दा, तो भारत इस मुद्दे को उठाता है कि भैया आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, मतलब इस पे मानवाधिकार का हनन कर रहे हैं। अब पाकिस्तान इसको और प्रमोट कर रहा है कि जो लाल किले पे झंडे लगाए गए हैं वो सिख धर्म के गुरुद्वारा का झंडा नहीं है बल्कि खालिस्तान का है। तो ये भैया ये खालिस्तान वाली बात इन लोगों ने फैलाया है। कम से कम इसमें मत आइए, देश में मिलजुल के रहिए, सबको भैया मिल के अधिकार है। ये देश आजाद हो गया, हम सबका है, पुलिस वाले भी हमारे ही हैं, सरकार को हम ही ने चुन के भेजा है और किसान भी हमारे ही हैं। इसमें कोई विदेश से नहीं आया है, ना ही कोई इसमें आतंकवादी बैठा है। लेकिन मीडिया का खुल के कहना कि फर्जी किसान, ये आप प्रोवोक कर रहे हैं। आप किसान समझिए, आपको उक्स, आप उकसा दिए जाएंगे। आप जहां लड़ाई करेंगे ना तो फिर चौपट हो जाएंगे। जो नेता, जो लोग झंडा लहरा सकते हैं उनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड कंफर्म रहता है। अभी तो सुनने में आया है कि भैया वो लोग सनी देओल के मतलब करीबी थे। भाई सनी देओल तो वैसे ही पावरफुल, लाहौर में वो मूवी थे ना गदर में, वो तो नल उल उखाड़ने में अपने आगे भाई साहब। <laughs> तो भाई तो अपने खतरनाक आदमी। यार ये मजाक वाली बात थी, लेकिन फिर भी आप खुद सोचिए, आपको भी अच्छा नहीं लगा।
फ़र्स्ट छब्बीस जनवरी ऐसा था जब हमको लगता है कि देश का कोई भी इंसान खुश नहीं था। सुबह तक में जो बात थी कि हम लोगों ने अपने परेड को देख के दिल गदगद हो जाता था अपनी सेना की बहादुरी को देख के। परेड के बाद आपको ट्रैक्टर मार्च निकाला था, आपने परेड के टाइम ही निकाल दिया। क्या दुनिया में इसे कितना खराब गया होगा? दुनिया में लाल किला के एक बहुत बड़ा महत्व है, पूरी दुनिया ने इसे कवरिंग किया। और भारतीय मीडिया को भी कहते हैं, यार आप लोग की इसी रहन की वजह से आप दुनिया में 142वें नंबर पे आते हो। अब क्या खोज रहे हो यार, 142वें के पीछे साथ जाना भी मुश्किल है। 142 नंबर, एक सौ तिरानवे देश में 142 नंबर कहाँ गया यहाँ पे? आप सब समझिए भाई, सब मिल के रहिए। सरकार को भी कहते हैं, किसान वालों को भी कहते हैं, भाई साहब अच्छे से रहो, सब हिंसा अच्छा नहीं लगता है। भगवान से भी प्रार्थना करते हैं सब शांति जल्दी हो, किसानों को भी अच्छा से हो जाए। I hope आप इसे समझे होंगे और दिल्ली पुलिस भी समझेगी कि भैया पूरी दुनिया में जो भी देखेगा तो दिल्ली पुलिस को क्या सोचेगा कि ये लोग 26 जनवरी के दिन लाल किला नहीं बचा पाए तो क्या हो गया। मोदी जी आप एक बार सोचिए, दिल्ली पुलिस के भरोसे दिल्ली को छोड़ देना नहीं है। मतलब या तो भैया उनको खुला छूट था कि भैया आप दिल्ली उन्हें लाल किला तक आने दो, अगर ऐसा है कि भाई उन्हें छूट था कि आने दो तो एक अलग बात है, लेकिन वो रोक ही नहीं पाए, ये तो और खतरनाक बात है कि भैया आप किसानों को नहीं रोक पाए। फिर अगर कल को मुंबई ताज होटल जैसा हमला हो गया तब तो फिर आपको इस हिसाब से तो देखने के बाद डर लगता है भैया आप रोकेंगे कि नहीं। वहाँ पे दिल्ली में सीआरपीएफ वही है, आर्मी वही है, एनएसजी वही है, सब कुछ तो वहीं पर है भैया, फिर भी लाल किला पे चढ़ जाना। और ये जो किसानों ने जो लहराया है, ये सब काम किया, ये शक्ति प्रदर्शन नहीं भैया, आपने अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं मारा है, कुल्हाड़ी पे जाके पैर मार लिया है। अब इस पे गवर्नमेंट को भी दबाने में मौका मिल जाएगा। खैर चलिए इस सब चीजों को छोड़ते हैं, लेकिन हम भी यही कहते हैं कि भैया जिसने ऐसा काम किया उसको गिरफ्तार करो, ऐसी सजा दो कि आगे आने वाले वक्त में वो कुछ ऐसा गलत काम ना कर सके। अब तक तो उसको सजा हो भी जाना चाहिए था जिस तरह का उसने ऐसे दुस्साहस को किया है। खैर हम अपने किसानों, सेना, भारत सरकार सबको कहते हैं भाई मिलजुल के काम कीजिए। जय जवान जय किसान। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।